Welcome to recipe of the week. आज गणेश चतुर्थी है तो आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत सारी शुभकामनाएं। और आज आपके साथ मैं गणेश चतुर्थी की स्पेशल थाली शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैंने गुड़ के लड्डू, आलू की रसे वाली सब्जी, Gujarati dal, चावल, आलू के पकोड़े, पूड़ी और चावल के पापड़ तले हैं। और सभी सामग्री मैंने बिना लहसुन प्याज के ही बनाई है। तो आप ये थाली कोई भी त्यौहार में बना के सर्व कर सकते हो। तो शुरू करते हैं ganesh chaturthi special thali बनाना। तो सबसे पहले हम तुअर की दाल यानी कि अरहर की दाल को भिगो देंगे। तो ये मैंने एक छोटी कटोरी अरहर की दाल ली है। इसको मैंने, इसमें मैंने थोड़े से मेथी के दाने डाले हैं, करीब आधी टीस्पून जितना। और दाल को मैंने दो से तीन बार अच्छे पानी से धो के एक घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ दिया था। तो अभी पौना घंटा हो चुका है, तो दाल भीग रही है। तब मैं साथ में चावल ही भिगो दूंगी। तो एक कटोरी मैंने चावल लिए हैं, बासमती चावल। इसको मैंने दो से तीन बार अच्छे पानी से धो के डेढ़ कटोरी पानी डाल के और थोड़ा सा मैंने घी डाला है। और अभी पंद्रह मिनट के लिए मैंने चावल को भी भिगो दिया था। तो एक घंटा हो चुका है, आप देख सकते हो दाल अच्छे से फूल चुकी है। तो इसमें मैंने दो सूरन के छोटे टुकड़े और थोड़े से मैंने मूंगफली के दाने डाल के ले लिया है। तो अभी मैंने प्रेशर कुकर में पानी डाल दिया है। इसमें मैंने ये भिगोई हुई दाल और ये भिगोए हुए चावल भी रख दिए। चावल को मैंने पंद्रह मिनट तक ही भिगोया है। और साथ में मैं आलू की रसे वाली सब्जी बनाने वाली हूँ, तो आलू भी मैंने प्रेशर कुकर के ऊपर ही इस तरह से रख दिया है। तो अभी हम प्रेशर कुकर बंद करके चार विसल लगा के इसे बॉईल कर देंगे। तो जब तक हमारी दाल, चावल और आलू बॉईल हो रहे तब तक हम लड्डू बना लेंगे। तो ये मैंने चार कटोरी गेहूं का दरदरा आटा लिया है, जो मैंने चक्की में पिसवाया है, आपको रेडीमेड भी मिल जाएगा। तो ये मैंने चार कटोरी गेहूं का आटा लिया है। तो इसके लिए मैं चार टेबलस्पून तेल का मोयन डालूंगी। इसमें मोयन अच्छे से हमें डालना होगा। तो ये मैंने अच्छे से मोयन डाल दिया है। हम एक बार मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से मुट्ठी भर मोयन चाहिए हमें। और साथ में मैंने ये आटा गूंदने के लिए गुनगुना सा पानी ले लिया है। पानी हमें गुनगुना ही लेना है, जिससे लड्डू हमारे बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो मैं थोड़ा-थोड़ा पान, पानी डाल के इसका सख्त आटा तैयार करने के लिए रख दूंगी। तो जब तक हमारा आटा भी तैयार होता है तब तक हम जो मुठिए बनाएंगे लड्डू बनाने के लिए, इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए भी रख दिया है। तो अच्छे से ये हमें आटा मसलते हुए इसका इस तरह से कठिन आटा तैयार करना है। तो इस तरह से आटा तैयार हो चुका है। तो हम इस तरह से मुठिए तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमें मुठिए बनाने हैं, जिससे फ्राई करेंगे तो ये अंदर तक अच्छे से तलेंगे। आपको मैं दूसरा भी इसी तरह से बना के दिखा देती हूँ। और आटा हमें इस तरह से सख्त ही रखना है। तो इस तरह से मैं सारे मुठिए बना के रेडी कर दूंगी। तब तक हमारा तेल भी अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो ये हमारे मुठिए तैयार हो चुके हैं और तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अभी मैं मुठिए को फ्राई कर लूँगी। तो गैस की फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है। स्लो फ्लेम पे हमें इसे ब्राउन होने तक तलना है। तब तक जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, क्योंकि मुठिया अंदर तक पकना चाहिए तो इसीलिए हमें गैस की फ्लेम स्लो ही रखनी है। तो स्लो फ्लेम पे मैं इसे पलटाते हुए अच्छे से फ्राई कर लूँगी। इस तरह से पलटाना है थोड़ी थोड़ी देर के बाद। तो साइड में हमारा प्रेशर कुकर में दाल, चावल और आलू भी बॉईल हो रहे हैं और एक तरफ से हम लड्डू की तैयारी भी कर रहे हैं। तो इस तरह से हमें मुट्ठिए तैयार करने हैं। तो ये मुट्ठिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, मैं इसे निकाल देती हूँ और बाकी के जो मुट्ठिए हैं वो भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो इसी तरह से मैं तैयार कर लेती हूँ और जब तक मुट्ठिए हमारे ठंडे होते हैं तब तक हम आलू के पकौड़े की तैयार कर देते हैं। तो ये मैंने एक कप चना का आटा लिया है, बेसन, इसमें मैंने एक टेबलस्पून चावल का आटा लिया है, वन फोर टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर ली है और एक टीस्पून जितनी मैंने अजवाइन ली है। अजवाइन को हाथों से क्रश कर दिया है। आधी टीस्पून मैंने चिली फ्लेक्स डाला है, जिससे आलू के पकोड़े का टेस्ट अच्छा आएगा। आप इसे स्किप भी कर सकते हो, अगर आप ना चाहो तो मत डालो। और अभी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसकी बैटर तैयार कर लूँगी। तो इस तरह से मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बैटर तैयार कर लूँगी और इस तरह से हमें अच्छे से एक भी गांठ ना रहे, इस तरह से हमें तैयार करना है। अभी बैटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो मैंने थोड़ा और पानी डाला है और स्वाद अनुसार मैंने नमक भी डाल दिया है। तो एक टीस्पून जितना मैंने नमक डाला है, अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अभी मैं बैटर को साइड में रख देती हूँ और पकौड़ों के लिए मैं आलू भी कट करके तैयार कर लूँगी। तो ये मैंने तीन आलू लिए हैं, इस तरह से मैंने छिलका निकाल देना है और हमें इस तरह से लंबे आलू हो वैसे ही लेने हैं, तो भी हमारी स्लाइस अच्छी बनेगी। तो आलू को मैंने छिलका निकाल के धो लिया है और अभी एक बाउल में मैंने पानी ले लिया है, जिससे हम ये स्लाइस करके आलू को रखें तो इसकी ये काले ना पड़ जाए। तो इसकी मैं पतली पतली इस तरह से चिप्स बना लूँगी। आप चाहो तो जो मशीन आती है इसमें भी इस तरह से चिप्स बना सकते हो, लेकिन मैं अभी हाथों से ही कर लेती हूँ। आप देख सकते हो पतली पतली मैंने चिप्स बना ली है। तो सारी चिप्स हमें इसी तरह से बना के रेडी कर देनी है। तो ये सारी चिप्स रेडी हो चुकी है और तब तक हमारे मुठ्ठे भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। सारे मुठ्ठे इस तरह से हमें हाथों से तोड़ देने हैं और अभी हम इसको मिक्सर जार में लेके इसको दरदरा सा पीस लेंगे। तो सारे मुठ्ठे ठंडे होने के बाद ही हमें मिक्सर जार में लेने हैं। तो इस तरह से मैं मिक्सर जार में ले लेती हूँ और इस इसको मैं दरदरा सा पीस लेती हूँ। तो ये दरदरा सा पीस चुका है। तो अभी मैं इसे छन्नी से छान लूँगी, जिससे हमारे लड्डू का टेक्सचर अच्छा आए। तो इस तरह से हमें छन्नी लेनी है, जिससे हम चावल छानते हैं वो छन्नी मैंने ली है और इस तरह से हम अच्छे से छान लेंगे।
और जो बाकी का ऊपर बच जाएगा वो हम दूसरे स्लॉट में इसे भी ग्राइंड कर देंगे। तो इस तरह से हम हाथों से मसलते हुए अच्छे से छान लेंगे। तो अभी बाकी का जो बचा है वो भी मैं मिक्सर जार में ले लेती हूँ और जो ये छानने के बाद बचा है वो भी मैं डाल दूँगी। और इसी तरह से मैं सारा जो मुठिया है वो फ्राई किया हो वो मैंने मिक्सर जार में लेके पीस लिया है और छान लिया है। तो अभी मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालूंगी। इसमें मैंने थोड़े काजू के टुकड़े लिए हैं, थोड़ी सी बादाम मैंने पीस के लिए इस तरह से लिए लिए और थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर लिया है, थोड़ा सा मैंने जायफल का पाउडर लिया है। तो अभी अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो मैंने चार कप गेहूं का आटा लिया है, तो मैंने एक कप शुद्ध घी लिया है और जितना आटा हो उससे आधा हमें गुड़ लेना है। तो इस तरह से मैं मैंने एक कढ़ाई में घी ले लिया है, शुद्ध घी, और इसमें मैं गुड़ भी डाल दूंगी। तो आपको ये मात्रा परफेक्ट रखनी है कि चार कटोरी आटा है तो दो कटोरी गुड़ और एक कटोरी मैंने शुद्ध घी लिया है। गुड़ के लड्डू में घी ज़्यादा नहीं पड़ता है, ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि गुड़ का भी थोड़ा सा पानी निकलता है, तो इसमें ही हमारे लड्डू अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो एक कटोरी मैंने घी लिया है। तो अच्छे से हमें इस तरह से मेल्ट होने देना है। जैसे ही अच्छे से मेल्ट हो जाए हमें गैस बंद कर लेनी है। तो ये अच्छे से गुड़ पिघल चुका है, तो मैंने गैस बंद कर लिया है और जो मैंने ये छान के रखा है इसमें मैंने डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गुड़ के लड्डू की परफेक्ट recipe मैंने पहले शेयर की है, आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अभी चम्मच की सहायता से ही हम मिक्स करेंगे, क्योंकि गुड़ अभी गरम-गरम है तो हाथ में जलेगा। तो इस तरह से हाथों के बिना ही इस तरह से चम्मच से ही हमें मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हो घी भी एकदम प्रॉपर पड़ा है और गुड़ भी एकदम प्रॉपर पड़ा है। आप गुड़ की मात्रा अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो अभी ये मैंने थोड़ी सी खसखस ले ली है जो हम लड्डू के ऊपर लगाएंगे। और मैंने ये एक चम्मच लिया है, तो ये लड्डू के शेप के लिए आता है, तो आप चाहो तो इससे भी लड्डू बना सकते हो, लेकिन मुझे इस तरह से हाथों वाले ही पसंद है। तो मैं इसे गर्मा गर्म ही इस तरह से लड्डू का शेप दे दूंगी और इसके ऊपर इस तरह से खसखस कोट कर दूंगी। तो इस तरह से मैं बाकी के सारे लड्डू बना लूँगी और हमें ये गरम-गरम ही बनाना है। तो अभी गरम-गरम है तो हाथ में जलता है, लेकिन हमें ये फटाफट से ही बनाने पड़ते हैं। और थोड़ी देर के बाद अच्छे से ये शेप भी आ जाएगा, क्योंकि अभी गरम-गरम है तो ये थोड़ा सा हाथों पे भी लगता है। तो इस तरह से मैं सारे लड्डू तैयार कर लेती हूँ और ऊपर से मैं खसखस इस तरह से चिपका दूंगी, जिससे बहुत ही अच्छा दिखाव भी आएगा और टेस्ट भी अच्छा लगेगा। तो इस तरह से मैंने सारे गुड़ के लड्डू तैयार कर दिए हैं। तो अभी मैं इसे साइड में रख देती हूँ।
तो अभी उसी टाइम में हमारा कुकर भी ठंडा हो चुका है तो मैं आलू निकाल देती हूँ और दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी होगी। तो ये हमारे चावल भी अच्छे से रेडी हो चुके हैं और दाल भी हमारी अच्छे से बॉईल हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं दाल को एक पतीली में निकाल दूंगी और अभी हम दाल और सब्जी बना लेंगे, आलू की रसे वाली सब्जी। तो दाल को मैं अच्छे से इस तरह से मथनी से फेंट लूँगी। आप चाहो तो हैंड ब्लेंडर भी लगा सकते हो, लेकिन अभी मैंने इसमें सींगदाने डाले हैं तो वो टूट जाएंगे, इसलिए मैंने हाथ वाली छन्नी से ही इस तरह से फेंट लिया है। तो अभी मैंने थोड़ा पानी डाला है। आप दाल पतली या गाढ़ी आप अपने हिसाब से दाल बना सकते हो। आधी टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर डाला है, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर डाला है। एक टीस्पून मैंने नमक डाला है और एक टेबलस्पून मैंने गुड़ डाला है। तो अच्छे से हम साइड में रख देंगे, मिक्स कर लेंगे। तो आलू की सब्जी बनाने के लिए मैंने एक टमाटर को मिक्सर जार में अच्छे से इसकी प्यूरी बना ली है और आलू का मैंने छिलका निकाल के इस तरह से हाथों से फोड़ लिया है। तो अभी हम दाल का और सब्जी बना लेंगे। तो दाल का तड़का तैयार करते हैं। तो मैंने एक टेबलस्पून जितना तेल ले लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो मैंने इसमें थोड़ी सी राई, थोड़ा सा जीरा, एक सूखी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग मैं डाल दूंगी और अच्छे से हमें इस तरह से मिक्स होने देना है। अच्छे से सब क्रैकर हो जाने के बाद ये तड़का हम दाल में डाल देंगे। तो दाल दाल में भी सारे मसाले हो चुके हैं, सिर्फ नींबू बाकी है। तो दाल का तड़का तैयार हो चुका है तो मैं पतीली में डाल देती हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी दाल को भी मैंने बॉयल होने के लिए, उबलने के लिए रख दिया है। तो इसी कढ़ाई में मैं सब्जी का तड़का भी लगा लूँगी। तो इसमें मैंने दो टेबलस्पून तेल डाल दिया है और थोड़ी सी राई, थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। एक सूखी लाल मिर्च भी डाल देंगे। अच्छे से हमें मिक्स कर देना है, तड़के को चटक देना है। और एक टमाटर जो मैंने पीस के तैयार किया था वो भी मैंने डाल दिया है। तो अच्छे से हमें इसे तेल सेपरेट होने तक भूनना है, जिसे टमाटर का कच्चापन निकल जाए। तो अभी गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है और टमाटर को भी मैं अच्छे से भून लेती हूँ। तो थोड़ी देर के बाद टमाटर भी अच्छे से भून चुका है। तो अभी हम इसमें मसाले कर देंगे। तो थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर डाल दूंगी स्वाद अनुसार। एक टीस्पून जितना मैंने धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है और एक टेबलस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, करीब आधी मिनट तक। तो मसाला भी अच्छे से टमाटर के साथ भून चुका है। तो अभी मैंने जो आलू को फोड़ के तैयार किए हैं वो डाल दिया है।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं इसमें पानी डाल दूंगी। तो करीब एक गिलास जितना मैंने पानी डाला है, क्योंकि हमें रसे वाली सब्जी बनानी है। तो इस तरह से आलू भी मैंने अच्छे से डाल दिए हैं। एक टेबलस्पून जितना मैंने गुड़ डाला है। ये सब्जी खट्टी मीठी ही अच्छी लगती है। स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया है और वन फोर टीस्पून जितना मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है। तो एकदम बढ़िया हमारी सब्जी तैयार होगी। तो एक तरफ दाल भी उबल रही है, थो, थोड़े मीठे नीम के पत्ते भी डाल दिए हैं, जिससे दाल में अच्छी खुशबू आ जाएगी। तो दाल और सब्जी दोनों साथ में उबल रहे हैं। तो तब तक मैंने पूरी के लिए आटा तैयार कर लिया है। जो नॉर्मली हम पूड़ी का आटा तैयार करते हैं वैसे ही मैंने किया है, इसलिए मैंने नहीं बताया। तो अभी मैं इसकी छोटी छोटी लोई बना लूँगी। आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी रख सकते हो। तो इस तरह से मैं सारी लोई बना के तैयार कर लूँगी। तो दाल और सब्जी दोनों ही अच्छे से उबल रहे हैं। बीच बीच में हम इस तरह से हिलाते रहेंगे। सब्जी भी अच्छे से तैयार हो रही है। आप देख सकते हो कलर कितना बढ़िया आया है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। अभी मैं गैस बंद कर लूँगी। यही कंसिस्टेंसी हमें रखनी है, बाद में ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो गैस बंद करने के बाद मैं इसमें थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दूँगी। और दाल तो अभी हमारी उबल रही है। तो दाल भी अच्छे से रेडी हो जाने के बाद हम इसमें लास्ट में नींबू का रस डाल देंगे। तो दाल भी अच्छे से उबल के रेडी हो चुकी है। तो मैंने आधा नींबू का रस ले लिया है और गैस बंद कर लिया है। गैस बंद करने के बाद ही हमें नींबू का रस डालना है। थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला है। तो अभी दाल भी हमारी रेडी हो चुकी है। तो मैं गैस बंद करके इसे साइड में ले लेती हूँ। तो सब्जी और दाल दोनों ही हमारी अच्छे से रेडी हो चुके हैं।
तो अभी ये दाल और सब्जी दोनों को हम साइड में रख देंगे। लास्ट में हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। गैस की फ्लेम अभी मैंने बंद कर दी है। तो दाल भी अच्छे से उबल के रेडी हो चुकी है। तो अभी अच्छे से ये गाढ़ी हो चुकी है। तो लास्ट में हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। तो ये मैंने आधे नींबू का रस ले लिया है और लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो दाल भी अच्छे से रेडी हो चुकी है। तो गैस बंद कर लेती हूँ और दाल को भी मैं साइड में ले लेती हूँ। तो दाल और सब्जी दोनों ही अच्छे से रेडी हो चुके हैं। तो अभी हम पकोड़े का बैटर तैयार किया है वो देख लेंगे। तो इसमें मैंने बिल्कुल थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा मैंने बेकिंग सोडा डाला है और सोडा डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो आलू की चिप्स बना के मैंने पानी में भिगो के रखी थी वो मैं इस तरह से निकाल देती हूँ। तो मैंने एक प्लेट में निकाल दी है जिससे पानी अच्छे से सूख जाए। तो आप इसे एक कॉटन कपड़े में भी रख सकते हैं जिससे पानी एब्जॉर्ब हो जाए। तो जब तक ये आलू की चिप्स सूख रही है तब तक हम पूरियाँ बेल के फ्राई कर लेंगे और लास्ट में हम आलू के पकोड़े बनाएंगे। तो इस तरह से मैं पूरियाँ बेल लेती हूँ और मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है, जिसमें मैंने लड्डू के लिए मुठिए तले थे वही कढ़ाई मैंने यूज़ में ले ली है और वही तेल ले लिया है। तो अभी एक एक करके हम पूरियाँ तल लेंगे। गैस की फ्लेम अभी मैंने फास्ट ही रखी है, हाई फ्लेम पे ही हमें पूरियों को तलना है क्योंकि मैंने पतली पतली ही बेली है तो फटाफट से ये पूरियाँ तो बन जाती है। तो आप देख सकते हो एकदम फुली फुली पूड़ी बनती है हमारी। तो इसी तरह से मैं सारी पूड़ियाँ तल के तैयार कर लूँगी और लास्ट में हम आलू के पकोड़े बनाएंगे। तो पूड़ियाँ और आलू के पकोड़े हमें सर्व करते टाइम ही फ्राई करना है जिससे टेस्ट अच्छा लगे। तो फुली फुली पूड़ियाँ हमारी रेडी हो चुकी है। इसी तरह से मैं सारी पूड़ियाँ तल लूँगी। तो बाकी की पूड़ियाँ भी मैंने इसी तरह से तल ली है और अभी हम पकोड़े तैयार करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं चावल के जो छोटे वाले पापड़ आते हैं वो मैं फ्राई कर लूँगी, जो दावल चावल के साथ बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो इस तरह से मैं ये पापड़ भी फ्राई कर लूँगी और लास्ट में हम आलू के पकोड़े तैयार कर लेंगे। तो ये पापड़ भी तैयार हो गए हैं तल के। तो अभी मैंने जो बैटर तैयार किया है इसमें मैं जो आलू की चिप्स तैयार की है वो डाल देती हूँ। चार पाँच चार पाँच करके हमें डालनी है। और अभी हम इस इसे इस तरह से अच्छे से बैटर में कोट करके तल लेंगे। गैस की फ्लेम मैंने स्लो टू मीडियम ही रखी है। तो इस तरह से मैं अच्छे से कोट करती जाऊंगी और डालती जाऊंगी। तो इस तरह से मैं पकोड़े तल लूँगी। बैटर में अच्छे से इसे कोट करना है। तो अभी मैंने गैस की फ्लेम स्लो कर दी है। बेकिंग सोडा डालने से चिप्स अच्छे से अंदर से पक जाएगी और पकोड़े भी हमारे फूले फूले बनेंगे। तो एकदम अच्छे से हमें पकोड़े को फ्राई करना है। तो इस तरह से मैं पकोड़े तल देती हूँ। तो ये हमारे आलू के पकोड़े भी तैयार होके रेडी हो चुके हैं। तो मैं इसे निकाल देती हूँ और बाकी के पकोड़े भी मैं इसी तरह से तल लूँगी। तो ये सारी सामग्री हमारी रेडी हो चुकी है। तो मैं सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। तो ये मैंने एक थाली ले ली है, इसमें मैंने ये जो गुड़ के लड्डू बनाए हैं वो रखे हैं, आलू की रसे वाली सब्जी, Gujarati dal, चावल, चावल को मैंने इस तरह से कटोरी में ले लिया है और गर्मा गर्म पूड़ी फूली फूली, और साथ में हम आलू के पकोड़े जो मैंने फ्राई करके रखे हैं वो रख देती हूँ।
एकदम अच्छे बने हैं पकोड़े। और साथ में मैंने जो चावल के छोटे वाले पापड़ तले हैं वो भी मैं रख दूँगी। तो ये हमारी गणेश चतुर्थी स्पेशल थाली बन के रेडी हो चुकी है। सारी चीज़ें बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप ये रेसिपीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनी है। और अगर आपको मेरा ये video पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पे क्लिक करना भी ना भूलें। और इस थाली में मैंने बिल्कुल भी लहसुन प्याज का उपयोग नहीं किया है, तो आप कोई भी त्यौहार पे ये थाली बना के खा सकते हो। मेरा video देखने के लिए धन्यवाद।